नमस्कार, आप देख रहे हैं News 24 मैं हूं विपनेश माथुर और ब्रेकिंग विद एजेंडा में स्वागत है आप सभी का। भारत जोड़ो मंच से ऐलान, जीतेंगे 2024 का अभियान, ये ऐलान Congress की तरफ से किया गया है। तो ब्रेकिंग विद एजेंडा में आज राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से निकले सियासी बयानों की हम बात करने वाले हैं। 2024 में Congress जीतेगी, सरकार बाहर शेर जैसी बातें करती है और अंदर चूहे जैसी चाल चलती है। आजादी की लड़ाई में Congress ने कुर्बानी दी, उनके घर का इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया गया है कि उनके घर का कुत्ता तक मरा है क्या। नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान, गरीबों को अंग्रेजी पढ़ाई के अधिकार की बात करेंगे जो Congress कर रही है। दरअसल कल अलवर में भारत जोड़ो यात्रा के मंच से Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा किया कि जैसा जन समर्थन राहुल गांधी को मिल रहा है और जैसे वो सारे जमाने को साथ लेकर चल रहे हैं, उससे लगता है कि 2024 का चुनाव Congress ही जीतेगी। तो सवाल यही है कि क्या भारत जोड़ो यात्रा Congress के लिए टर्निंग पॉइंट साबित होगी? और खड़गे ने कहा कि किस सरकार चीन विवाद पर देश को सच्चाई नहीं बना बताना चाहती है, इसीलिए चर्चा से भाग रही है। वो बीजेपी सरकार की बात कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी सरकार की बात कर रहे हैं कि क्या सरकार इससे भाग रही है, कोई सच्चाई छिपा रही है। उन्होंने कहा कि सरकार बाहर शेर जैसी बातें करती है लेकिन अंदर चूहे की चाल चल रही है। Congress ने आज संसद में फिर चीन विवाद पर चर्चा की मांग के लिए स्थगन प्रस्ताव भी दे दिया है, यानी चीन पर सड़क से लेकर संसद तक घमासान जारी रहेगा। लेकिन सवाल यहां पर यही उठ रहा है कि, कि आखिर कब तक राहुल गांधी ने उसी मंच से बोला कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूं। तो सवाल यही है कि देश को नफरत का बाजार किसने बनाया, किसने दिया और इसके लिए कौन जिम्मेदार है? और राहुल नफरत का बाजार का जिक्र कर क्या कहना चाहते हैं? और इन बयानों के बीच बीजेपी ने भी लोकसभा की तैयारी शुरू कर दी है। उसने कठिन सीटों का टारगेट 143 से बढ़ा दिया है और आज संसदीय दल की बैठक में लोकसभा चुनाव के लिए रणनीति बनानी भी शुरू कर दी है। तो आज इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे, 2024 की रेस में आगे कौन। और इस वक्त हमारे साथ पैनल मौजूद है चर्चा करने के लिए। थोड़ी देर में चारू प्रज्ञा भी हमारे साथ जुड़ेंगी, बीजेपी स्पोक्स पर्सन, लेकिन अभी हमारे साथ सुरेंद्र सिंह राजपूत जी जुड़ गए हैं, Congress पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं। जेडीयू की तरफ से अभिषेक झा जी हमारे साथ मौजूद हैं, जेडीयू का पक्ष रखेंगे। साथ ही कपिल श्रीवास्तव समाजवादी पार्टी का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, प्रवक्ता हैं समाजवादी पार्टी के। साथ ही मेरे दो सहयोगी राजीव रंजन हमारे साथ जुड़ गए हैं, विश्लेषण करेंगे कल जो मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा और उधर बिहार से नीतीश कुमार लगातार हुंकार भर रहे हैं चौबीस की, और कुमार गौरव बीजेपी की रणनीति हमें बताने वाले हैं, दिल्ली से इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। राजीव, मैं आपके पास आऊंगी विश्लेषण के लिए।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.